दोस्तों आपके गैलरी से या आपके मोबाइल से कोई भी फ़ोटो जो है डिलीट हो गया है, आज डिलीट हुआ है या चार साल पहले या पाँच साल पहले डिलीट हुआ है और सेम आप वही फ़ोन अभी तक यूज कर रहे हैं, तो आप उस डिलीट हुए फ़ोटो को दोबारा से अपने फ़ोन में ला सकते हैं। दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है कि काफ़ी इंपॉर्टेंट फ़ोटो होता है जो कि हमारे फ़ोन में डिलीट होता है और उसको लाना बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन हम लोग ला नहीं पाते हैं। तो आज का वीडियो देखोगे ना तो आप जो उस फोटो को दोबारा जो है अपने मोबाइल के एक सेटिंग ऑन करके जो है ला सकते हैं और बिल्कुल जो है आप रियल वही फ़ोटो लाओगे जिस फोटो को आपको तलाश होगा। यहाँ पे होता क्या है कि आपको क्वालिटी वैसा नहीं मिलेगा जैसा क्वालिटी का वो फोटो था, थोड़ा जो है कम क्वालिटी का मिलेगा, लेकिन आपका काम जो है चल जाएगा, एकदम जो है आपको रियल फोटो ही जो है रिकवर होगा। तो सेटिंग आपको अपने फ़ोन में ऑन करना है और आप उन सारे डिलीट हुए फोटो को वापस जो है दोबारा अपने फ़ोन में वापस जो है ला सकते हो। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कि डिलीट हुए फोटो को हम अपने फ़ोन में दोबारा कैसे लाएंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, जो वीडियो आप देख रहे हो उस वीडियो को लाइक नहीं किए तो यहाँ से वीडियो को लाइक करना है। वीडियो लाइक करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इतना मेहनत करके मैं आपके लिए वीडियो लाया हूँ, तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है कि आप लोग वीडियो को लाइक करके फुल सपोर्ट करें। तो यहाँ से लाइक कीजिएगा, शेयर पर टच करके दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पर इसको शेयर कर दीजिएगा, ताकि हो सकता है उन लोगों का भी डिलीट हुआ फोटो हो तो वो लोग भी जो है वापस इस वीडियो को देख के ला सके। नीचे कमेंट बॉक्स है ना, इस कमेंट बॉक्स पे टच करके आप डिलीट my photo लिख के यहाँ पे भेजिएगा। इससे क्या होता है कि जो भी लोग आप यहाँ पे कमेंट करते हो पता चलता है कि आप लोग चैनल को फुल सपोर्ट कर रहे हैं। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ते बताते हैं कि डिलीट हुए फोटो को आप वापस कैसे लाओगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे अपने फ़ोन में my file जो है खोज लेना है। जहाँ भी आपका my file है, my file को खोज के आपको इंटरनल स्टोरेज में जाना है। इंटरनल स्टोरेज में जाने के बाद यहाँ पे जो थ्री डॉट दिख रहा है, इस थ्री डॉट वाला ऑप्शन पे आपको टच करना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज के अंदर थ्री डॉट दिखता है, इसी थ्री डॉट वाला ऑप्शन पे आपको टच करना है। जब थ्री डॉट के ऑप्शन पे टच करो तो यहाँ पे सेटिंग निकल कर आएगा, तो सेटिंग वाला आइकन पे आपको टच करना है। जब सेटिंग वाला आइकन पे टच करोगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन जो है देखने के लिए मिलेगा। यहीं पे आप देखोगे तो शो हिडन सिस्टम फाइल जो है आपके फ़ोन में बंद रहेगा। तो इसको क्या करना है, इसको यहाँ से आपको चालू कर देना है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, दोबारा से बैक जो है वापस आ जाना है। बैक होने के बाद फिर से आपको my file में जाना है और इंटरनल स्टोरेज में ही जाना है। उसके बाद यहाँ पे पिक्चर का जो फोल्डर है, पिक्चर का फोल्डर आपको खोलना है। पिक्चर का फोल्डर खोलोगे तो यहाँ पे थंबनेल जो है ऑप्शन दिखेगा, थंबनेल का फोल्डर। तो इस थंबनेल का फोल्डर जो खोलोगे ना तो यहाँ पे आपके उस फ़ोन का सारा फोटो मिलेगा जो फोटो आपसे डिलीट हो गया है। मैं आपको पहले ही बोला कि आपको एम बी में वो फोटो नहीं मिलेगा, थोड़ा जो है उसका क्वालिटी लॉस होगा। यहाँ पे देख सकते हो सारा का सारा फोटो के बी में ही जो है मिलेगा। तो यहाँ से आप उन सारे फोटो को जो है रिकवर दोबारा जो है अपने फ़ोन में कर सकते हैं। जैसे कि ये फोटो यहाँ पे देख सकते हैं उनचालीस के बी में है, लेकिन फोटो का क्वालिटी वही है, ठीक है, लेकिन थोड़ा जो है यहाँ पे क्या है कि एम बी जो है कम हो चुका है। फोटो आपका वही रहेगा। अब इस फोटो को क्या करना है आपको, जैसे कि ये फोटो है तो इस फोटो को आपको कॉपी करना है, थोड़ा देर दबा के सेलेक्ट कर लेना है।
कॉपी पे टच करके आपको क्या करना है, जैसे कि देखिए यहाँ पे दो फोटो जो हम यहाँ पे कॉपी कर रहे हैं। अब यहाँ पे जो है आपको इंटरनल स्टोरेज या एस डी कार्ड जो चूज करना है यहाँ पे आप कर लीजिए। उसके बाद कॉपी हेयर कर दीजिए। अब शो इन फोल्डर पे टच करोगे तो यहाँ पे जो है आप जो फोटो शेयर किए है, जो कॉपी किया है वो कॉपी वाला फोटो जो है, जो फोटो कॉपी किया वो फोटो जो है अब आपको यहाँ पे दिखने लगेगा। अब हम बैक आते हैं, आपको वापस अपने गैलरी में लेके चलते हैं। जब गैलरी में आएंगे तो गैलरी में जो फोटो अभी हम भेजे हैं वो फोटो जो है यहाँ पे देख सकते हैं, रिसेंट फोटो में जो है अभी ये दिख रहा है। तो देख सकते हैं गैलरी में जो हमारा फोटो यहाँ पे आ चुका है। इस तरह से हम डिलीट हुए फोटो को जो है दोबारा अपने फ़ोन में ला सकते हैं।